Friends, welcome my YouTube channel. आज हम बात करेंगे बच्चों के पतले दस्त कैसे रोकें, बच्चों में डायरिया, बच्चों के दस्त रोकने के लिए क्या घरेलू उपाय हैं, बेबी के पतले दस्त को कैसे दूर करें। बच्चों में दस्त लगना नॉर्मल बात है। बच्चों को पोटेशियम से युक्त फल खिलाएँ। दस्त होने पर जब भी मोशन आए तो बेबी को फीडिंग करवाइए। फार्मूला मिल्क देना, ओ आर एस का घोल ज़रूर पिलाइए। इससे बच्चे के शरीर में पानी की कमी नहीं होगी। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि बेबी को समय समय पर फीडिंग करवाते रहें। बच्चों को दस्त क्यों लगते हैं? बच्चों में लूज मोशन की समस्या के कई कारण होते हैं। पैरासाइट, वायरस या बैक्टीरिया के कारण हुआ इन्फेक्शन, खाने से एलर्जी या दवाओं का गर्म पड़ना, फ्रूट जूस का ज़्यादा पी लेना, फूड पॉइजनिंग। फर्स्ट पॉइंट है पेट संबंधी रोग। पेट रोग अक्सर दस्त के जरिए आप पहचाना जा सकता है। इस सिचुएशन में नवजात को कई प्रकार की परेशानी हो सकती है। इसमें इन्फ्लेमेटरी बाउल डिसीज भी शामिल है। इस बीमारी में पेट में बेबी को सूजन होने लगती है। इससे बच्चे के पेट में दर्द होता है। समय पर ना इलाज करवाया जाए तो स्थिति काफ़ी गंभीर हो सकती है, इसलिए आप इसका समय पर इलाज करवाएं। अगर बेबी ज़्यादा परेशान है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। सेकंड है लू लगना। अक्सर देखा गया है कि बच्चों को गर्मी की वजह से भी लूज मोशन होने लगता है, वो काफ़ी पतले दस्त करने लगते हैं। गर्मियों में बच्चे को डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। बच्चे की पाचन प्रणाली पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। बच्चे की गर्मियों के कारण दस्त की समस्या हो रही है तो इसका कारण लू हो सकती है। आप बेबी को गर्मियों के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थ पिलाइए। कई बार देखा गया है कि बेबी को संक्रमण की वजह से भी लूज मोशन हो सकता है। बच्चों का इम्यून सिस्टम इतना मजबूत नहीं होता है कि बच्चे कीटाणु से लड़ पाएँ। गंदगी, गलत खान पान की वजह से बच्चे के पेट में कीटाणु का खतरा बढ़ने लगता है। इससे बेबी को लूज मोशन हो सकता है। आप खाने का विशेष ध्यान दीजिए बेबी के। मोशन का एक कारण फ्रूट जूस हो सकता है। वैसे तो फलों के रस को सेहतमंद माना जाता है। फ्रूट के अंदर मौजूद फ्रुक्टोज की मात्रा नुकसान पहुंचा सकती है। फलों जूस में पाई जाने वाली मिठास बच्चों में डायरिया का कारण बन सकती है। छोटे बच्चों में चीनी को सहन करने की क्षमता कम होती है। फ्रूट जूस पीने से बच्चे में धीरे धीरे दस्त की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। बार देखा गया है कि बेबी अधिक खाने से एलर्जी होती है, उसे कुछ चीज़ से एलर्जी होने लगती है। बच्चों में फूड पॉइजनिंग होना नॉर्मल बात है। बच्चे कई प्रकार का आहार लेना चालू करते हैं। प्रॉब्लम डायरिया का रूप ले लेती है। खाने से एलर्जी होने पर बच्चों के चेहरे, होंठ, पेट तक प्रभावित हो सकते हैं। कारण बच्चों में फूड पॉइजनिंग, पेट में कीड़े हो सकते हैं। बच्चों को दस्त लगना नॉर्मल बात है। कभी गलत खान पान की वजह से भी बच्चे एक से दो दिन लूज मोशन करते हैं, फिर अपना आप ठीक हो जाते हैं। लेकिन आपको उनको ओ आर एस का घोल देते रहना है, पानी पिलाइए, तरल पदार्थ ज़रूर दीजिए, इससे बेबी के शरीर में पानी की कमी नहीं होगी। कई बार बच्चों को दवाई से एलर्जी हो सकती है। इम्यून सिस्टम कमज़ोर बच्चों में ज़्यादा होता है। दस्त के एक या दो दिन बाद से ही बच्चों में पानी की इतनी कमी हो जाती है कि उन्हें डॉक्टर के पास ले जाना पड़ सकता है। बच्चों में दस्त के लक्षण है ऐंठन, उल्टी, पेट में दर्द, वजन कम होना, सूजन या पेट फूलना, भूख ना लगना, पेट खराब होना, मतली, मल त्याग दस्त के कारण डिहाइड्रेशन, बच्चों और नवजात बेबी में डिहाइड्रेशन बहुत तेज़ी से फैलता है। जब शरीर में पानी की कमी हो जाती है, डिहाइड्रेशन का इलाज समय पर ना करवाया जाए तो बच्चे का कोई भी अंग खराब हो सकता है। डिहाइड्रेशन के लक्षण है चिड़चिड़ापन, मुंह या आँख सूखना, ड्राई स्किन, आँखों या गालों का दबना, थकान, रोते समय आंसू नहीं आना। घंटों में एक बार भी बेबी को पेशाब ना आना, तेज बुखार, बच्चे का पूरे समय उदास रहना, बेहोशी की हालत, उल्टी, बेहोशी, पेट में ऐंठन, सूजन, ये जो भी आपको लक्षण दिखाई दें आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करिए। लूज मोशन में बेबी का वेट काफ़ी हद तक कम हो जाता है। आप समय समय पर बेबी को फीडिंग करवाइए, उसे पानी पिलाइए, उसके साथ हैप्पी रहिए, बातें करिए। लूज मोशन के कुछ कारण थे, लूज में मोशन कैसे होता है, बेबी के दस्त को आप कैसे रोकें। अब हम यहाँ पर आपको बताएंगे कि बेबी को अगर दस्त है, उसको डायरिया है, उसको लूज मोशन है, उसको पतले दस्त आते हैं, हरी पोटी होती है, तो आपको क्या घरेलू उपाय करना है। काफ़ी अच्छे उपाय हैं, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप बेबी पर ज़रूर अप्लाई कीजिए, आप डॉक्टर को भी दिखाइए, दवाई के साथ साथ आप ये उपाय कर सकते हैं। बच्चे के दस्त रोकने के लिए बेस्ट उपाय है केला। बच्चे दस्त के कारण भारी मात्रा में पोटेशियम खो देते हैं। केले में potassium, zinc, iron, calcium, vitamin A, magnesium होता है। बच्चों को दस्त के कारण ऊर्जा की कमी हो जाती है, इसको पूरा करने के लिए केला बेस्ट उपाय है। आप बेबी को केला ज़रूर खिलाइए, बेबी इसको आसानी से पचा लेगा और बेबी के लूज मोशन बंद हो जाएंगे। और लूज मोशन होने पर, दस्त लगने पर आप सेब एप्पल ज़रूर खिलाइए। सेब पेक्टिन से भरपूर होता है, जो बच्चों में डायरिया की स्थिति को ठीक करने में मदद करता है। बच्चों को सेब पानी में आप उबाल लीजिए, उसको अच्छे से मैश कीजिए, इससे बच्चा आसानी से पचा लेता है, बेबी को लूज मोशन में आराम मिलता है। आप बेबी के जो मैश किया हुआ एप्पल है उसमें आप मिल्क भी डाल सकते हैं, इससे भी बेबी इसको आसानी से पचा लेगा। है बटर मिल्क, बच्चों में डायरिया का ये बेस्ट उपचार है और जम्स से लड़ने में प्रभावशाली होता है। ये पाचन तंत्र को मजबूत करता है और आराम पहुंचाता है। ये स्वाद में काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन आपको इसका सेवन आठ माह से एट मंथ से जो बड़े बेबी हैं उनके ऊपर ही करना है, उन्हीं को आप बटर मिल्क दे सकते हैं। में दस्त रोकने के लिए हरी मूंग वाली दाल ज़रूर खिलाइए। ये दाल प्रोटीन और एनर्जी से भरपूर होती है, बच्चों को स्वस्थ और पाचन को आसान बनाने में मदद करती है। दाल को अच्छे से पकाइए, नमक और हल्दी डालकर जो बेबी को जब बॉईल करते हैं तभी आप इसमें डालिए। अच्छे से एक एक दाना फूट जाए तब आप बेबी को खिलाइए, इससे बेबी के लूज मोशन में आराम। अगर बेबी को गर्मी की वजह से लूज मोशन हुए हैं या डायरिया हो चुका है बेबी को, तो आप दही खिलाइए। बैक्टीरिया की कमी को पूरा किया जा सकता है दही खिला के। बच्चों को दिन में दो बार दही का सेवन ज़रूर करवाइए। आप दही में थोड़ा सा नमक और शक्कर ज़रूर मिलाइए, इससे बेबी को लूज मोशन में काफ़ी आराम मिलेगा। ये काफ़ी अच्छा उपाय है। बेबी को लगातार लूज मोशन हो गया, एकदम पतले दस्त आ रहे हैं, तो पुदीना को आयुर्वेदिक औषधि माना गया है। एंटीबैक्टीरियल गुण पेट संबंधी संक्रमण को नष्ट करने में पुदीना मदद करता है। अगर बेबी लगातार लूज मोशन हो रहे हैं या उसको उल्टी हो भी हो रही है इसके साथ में, तो ये काफ़ी अच्छा और इफेक्टिव उपाय है। को गर्मी की वजह से लूज मोशन हो रहा है या पेट में कुछ दिक्कत है, संक्रमण है, डायरिया है तो आप नींबू पानी दीजिए। नींबू पानी के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आपका बेबी सिक्स मंथ से बड़ा है तो आप नींबू पानी उसको दिन में दो से तीन बार ज़रूर दीजिए। इससे डायरिया और जो भी संक्रमण रहेगा, लूज मोशन है तो बेबी को काफ़ी रिलीफ मिलेगा। अगर बच्चा लगातार लूज मोशन कर रहा है तो आप बेबी को नारियल पानी ज़रूर पिलाइए। खोए हुए फ्लूइड की कमी को नारियल पानी आसानी से पूरा करता है। ये काफ़ी अच्छा है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सिक्स मंथ से बड़े बेबी को आप थोड़ा थोड़ा करके नारियल पानी दे सकते हैं। को लूज मोशन के दौरान या दस्त के दौरान, एकदम पतले दस्त के दौरान आप उसे हल्का खाना खिलाइए। आप चावल का पानी दे सकते हैं, काफ़ी अच्छा है, बेबी आसानी से पचा लेगा, ये पच भी आसानी से जाता है और लूज मोशन में काफ़ी बेबी को रिलीफ मिलेगा। तो आप चावल का पानी अच्छे से बना के दीजिए। साबूदाने का मांड, आप बेबी को साबूदाने का मांड दे सकते हैं। साबूदाने का एक एक दाना अच्छे से पक जाना चाहिए, तभी आप बेबी को साबूदाने का मांड पिलाइए दिन में एक से दो बार। आपका बेबी छोटा है, आप उसको कुछ भी नहीं खिलाना चाहते हैं तो आप पानी ज़रूर लीजिए। पानी को अच्छे से बॉईल कीजिए, उसको ठंडा कीजिए, उसमें एक चम्मच नमक डालिए और बेबी को समय समय पर थोड़ा थोड़ा पिलाते रहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। Thank you watching this video.